खुशी की बात है कि kapil sharma show का नया सीजन फिर से आ रहा है, लेकिन एक बहुत ही दुख की बात यह है कि Krushna जो सपना का रोल करती थी, जो कभी अमिताभ बच्चन तो कभी जैकी श्रॉफ तो कभी धर्म पाजी बनकर आते थे, वो इस show में नजर नहीं आएंगे। बट kapil sharma ने Krushna के जाने के बाद Krushna की कमी ना खले उसका इंतज़ाम कर लिया है। कह सकते हैं कि Krushna का जो रिप्लेसमेंट ढूंढा गया है kapil sharma show के लिए, वो भी दमदार कॉमेडियन है। हम सब जानते हैं कि kapil sharma के show में एक चीज़ जो कांस्टेंट रही है वो है kapil sharma, और दूसरी चीज़ ये कि कई लोग हैं जो kapil sharma के show में आते हैं, काम करते हैं और चले जाते हैं। सुनील ग्रोवर जब गए तो कहा जा रहा था कि ये show अब फ्लॉप हो जाएगा, तो kapil sharma Krushna को लेकर आए और Krushna से दमदार परफॉर्मेंस निकलवाई कि Krushna ने इस show को खड़ा कर दिया। अब इस सीजन में जब Krushna नजर नहीं आ रहे हैं तो एक बार फिर से कहा जा रहा है कि kapil sharma का show अब नहीं चलने वाला, क्योंकि Krushna के बिना तो कोई मतलब नहीं है इस show में। लेकिन आपको बता दें कि Krushna के टक्कर का ही कॉमेडियन अब इस show में नजर आने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस कॉमेडियन ने Krushna के साथ भी कई सारे शोज किए हैं और Krushna सुदेश के साथ इस कॉमेडियन की जोड़ी को भी पसंद किया जाता था। सिद्धार्थ सागर का नाम अगर आपने सुना होगा तो सिद्धार्थ सागर को ही Krushna से Replace किया गया है। kapil sharma के show का नया प्रोमो कंफर्म करता है कि सिद्धार्थ सागर इस show में नजर आने वाले हैं। नसीरुद्दीन शाह की मिमिक्री करके सिद्धार्थ सागर बहुत पॉपुलर हुए थे और 2014 तक वो कई सारे comedy शोज में एक्टिव थे, लेकिन उसके बाद वो अचानक से गायब हो गए। फिर 2020 में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने बताया कि वो ड्रग एडिक्ट हो गए थे, वो रिहैब गए, फिर पारिवारिक भी उनके कुछ झगड़े चले और अब वो कम बैक कर रहे हैं। सिद्धार्थ सागर ने कम बैक तो किया, लेकिन एक बार फिर से सिद्धार्थ सागर को लेकर खबर आई थी कि वो बहुत बुरी हालत में मुंबई की एक सड़क पर मिले, जिसके बाद उनकी मदर ने उन्हें फिर से संभाला। अब एक बार फिर से सिद्धार्थ सागर इस show में नजर आने वाले हैं और show के प्रोमो में, show के पोस्टर में सभी जगह सिद्धार्थ सागर मौजूद है। सिद्धार्थ सागर की एक्टिंग अगर आपने देखी है और Krushna को तो आपने देखा ही है, तो बताइए क्या सिद्धार्थ सागर Krushna की या सुनील ग्रोवर की भरपाई इस show में कर पाएंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।